मैं शालिनी कपूर तिवारी देश की राजधानी Delhi से बाढ़ की हर तस्वीर आप तक पहुंचा रही हूं। लाल किले की पिछली दीवार के सामने यहाँ मैं मौजूद हूं और ये जो पानी यहाँ पर बह रहा है, रंजन अगर आप ठीक मेरे सामने जो पानी बह रहा है उसकी तस्वीर दिखाएं तो इसका फ्लो कितना ज्यादा है आप ये समझ सकते हैं। पानी लगातार आगे बढ़ता चला जा रहा है, उधर की तरफ से पानी आ रहा है और कुछ वक्त पहले तक मैं और अंदर पानी में जाने की हिम्मत कर पा रही थी लेकिन अब नहीं कर पा रही हूँ। पैंतालीस साल के बाद Delhi ने यह स्थिति देखी है, पैंतालीस साल के बाद यमुना ने रिकॉर्ड तोड़ा है। इसके पहले जब यमुना का जलस्तर रिकॉर्ड किया गया था वो दो सौ सात मीटर के ऊपर था, अब दो सौ आठ मीटर के ऊपर निकल चुका है और हर घंटे ये पानी का जो लेवल है वो बढ़ता चला जा रहा है। उधर राजघाट है और उधर की तरफ से पानी यहाँ अंदर अब शहर की ओर घुसना शुरू हो चुका है। मतलब अब Delhi के बाहरी इलाकों के जो गांव है वो डूब गए हैं, कल की बात थी। आज ताजा स्थिति ये है कि शहरी इलाकों में पानी घुस रहा है और यमुना का पानी इस वक्त लगभग बेचैन दिखाई दे रहा है कि वो Delhi के हर घर में घुस जाएगा। हर मिनट यमुना का जलस्तर बढ़ रहा है और मौजूदा जो स्थिति, अगर रंजन इधर की भी आप दिखा पाए, क्योंकि इधर जो पानी जा रहा है वो अभी हमने दिखाया नहीं है दर्शकों को। दोनों तरफ पानी का आप लेवल देख लीजिए। ये सबसे व्यस्ततम इलाका है। एक रोड यहाँ से आपको I S B T की तरफ जाती हुई दिखाई देगी और वहां अमूमन Delhi का हर आदमी बस पकड़ने के लिए जाता ही है। पुरानी Delhi रेलवे स्टेशन की ओर भी ये रास्ता जा रहा है और ऐसे में ये मैं शहर के बीचों बीच खड़े होकर आपको दिखा रही हूँ कि कैसे जो यमुना का पानी है वो अब शहर में घुसने को बेचैन है और बेताब दिखाई दे रहा है। उधर आप देखिए कुछ लोग आपको पानी में वो देखिए स्विमिंग करते हुए दिखाई दे जाएंगे। ये ऐसा लग रहा है तैराकी कंपटीशन की यहाँ पर प्रैक्टिस चल रही है। बार बार सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है बार बार सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है कि आप घरों में रहिए, निचले इलाके वाले लोग सुरक्षित जगहों पर पहुंच जाएं। अलग अलग कैंप बनाए गए हैं, टेंट बनाए गए हैं लोगों के लिए, लेकिन फिर भी कुछ लोग इसे मौज मस्ती की जगह समझ रहे हैं। और बड़ी खबर इसी बीच जो मिल रही है वो आप जान लीजिए। तस्वीरें तो हर मिनट की आप तक मैं पहुंचा ही रही हूं। बाढ़ का खतरा लगातार Delhi में बढ़ता चला जा रहा है। अब शहरी इलाकों की ओर यमुना का पानी घुस रहा है। ये सबसे बड़ा अपडेट, पैंतालीस साल के बाद यमुना ने रिकॉर्ड अब जब तोड़ा है तो ऐसा लग रहा है Delhi का कोई कोना, कोई कॉलोनी, कोई जगह, कोई बिल्डिंग बाकी नहीं बचेगी। हर जगह यमुना का पानी घुस जाएगा। सड़कों तक पानी पहुंच चुका है, लोग परेशान हो रहे हैं और हर जगह सिर्फ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। कोशिशें तमाम की जा रही हैं सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से कि बंदोबस्त पुख्ता हो, लेकिन जितनी सरकार तैयारी कर रही है यमुना उतनी चुनौती देती चली जा रही है। सरकार निचले इलाकों से लोगों को निकालकर ऊपरी इलाकों पर लेकर जा रही है और ऐसा लग रहा है कि यमुना वहां भी पहुंच जाएगी और वहां से भी लोगों को हटाना पड़ेगा। तो हर चुनौती इस वक्त न सिर्फ रेस्क्यू टीम के सामने आ रही है बल्कि जो सरकार है, प्रशासन है, उसके सामने भी आ रही है। शुरुआत में हमने देखा था कि लोगों ने घरों से जब सामान बाहर निकाला तो थोड़ा ऊपर को रख दिया, लेकिन अब वहां से भी कई कई मीटर आगे लोगों को लेकर के जाना पड़ रहा है। और सबसे व्यस्ततम जगह Delhi की जो सचिवालय है वहां तक पानी पहुंच चुका है। अंदेशा अब यही है कि Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर तक कहीं पानी ना पहुंच जाए, क्योंकि वहां से महज पाँच सौ मीटर की दूरी पर अब पानी है। संदीप का भी जरा मैं रुख कर लेती हूँ। संदीप मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। आपकी तरफ की स्थिति संदीप दिखाइए जरा।
देखिए, स्थितियां बहुत तेजी से बढ़ रही हैं और बहुत तेजी से बदल रही हैं। इस वक्त जहां पे मैं मौजूद हूं, महज दो से तीन घंटे पहले यहां पे पानी नहीं था। आप वो सामने बोर्ड देख सकते हैं, वहां पे बैरिकेटिंग कर दी गई है। वो हनुमान मंदिर के सामने का जो ब्रिज है उसके नीचे का है। सुबह तक यहाँ पे कोई जो है पानी नहीं था। हम लोग गाड़ी भी लेके उधर से वापस आए और लेकिन अब धीरे धीरे महज दो से तीन घंटे के अंदर इस तरीके से पानी भर चुका है। ये सामने आप संत परमानंद अस्पताल है, इसको कल रात को ही खाली करा दिया गया था, क्योंकि इस बात का अंदेशा था कि पानी जिस तरीके से आगे छोड़ा जा रहा है वो बाहर आएगा। और अब धीरे धीरे महज कुछ घंटों में ही पानी रोड पर इतना जमा हो गया है, दो से तीन फीट के आसपास जो है पानी यहाँ पे आ गया और लगातार पानी बढ़ रहा है। हम लोग अभी कुछ देर पहले
थोड़ा आगे आइए
बिल्कुल बिल्कुल यहाँ देखिए, यहाँ पे जो जिस तरीके की स्थितियाँ लगातार बनी हुई है, ये पूरा का पूरा इलाका अब धीरे धीरे रोड रोड पर जो है पानी पूरा आ चुका है। महज थोड़ा सा जगह जो है बची हुई है। कोशिश यही है एन डी आर एफ की कि किसी भी तरीके से सबको रेस्क्यू किया जाए। बहुत सारे लोग जो है वो नहीं आना चाहते हैं, अपने घरों पे जो ऊपर की मंजिल पे वहाँ पे बैठे हुए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि वहाँ पे पानी की दिक्कत है, लाइट वहाँ पे है नहीं, क्योंकि पानी की वजह से, बाढ़ की सिचुएशन की वजह से लाइट जो है वो काट दी गई है। तो ऐसे में अब वहाँ पे ना तो बिजली है और वहाँ पे पानी भी नहीं है और धीरे धीरे खाने की भी दिक्कत होनी शुरू हो जाएगी। लिहाजा अब जब मजबूर होंगे तब वो लोग अब वापस आना शुरू करेंगे। अभी थोड़ी देर पहले मेयर भी इस इलाके का दौरा करते हुए निकली है और यहाँ पे आप सामने देखिए, ये अभी तक सुबह तक यहाँ कुछ नहीं था। सुबह तक ये जो मिट्टी की जो बोरियां हैं इनको लगाकर रोका जा रहा था कि पानी ना बढ़ सके, लेकिन अब पानी।
जी। पानी भी बढ़ता चला जा रहा है, पानी बढ़ता जा रहा है संदीप। और इसी के साथ जो जो ताजा अपडेट है दर्शकों को वो भी बता दूं, एक बहुत बड़ी खबर मिल रही है, Delhi में भारी वाहनों की एंट्री के ऊपर अब बैन लगा दिया गया।